तो गाइज बहुत मसक्कत करने के बाद बहुत ज़्यादा घाट करोज करने के बाद हम फाइनली 36 गड़ बोर्डर में एंटर को चुके हैं अभी उसका अंदर का नजार आपको दिखाएंगे कैसा है कैसा नहीं पर अर्मादेव दोस्तो गुड मॉर्निंग आदाव सस्त्रियाकाल तो दोस्तो आप यह सोचोगे कि हम कहां आ गए तो दोस्तो अधी हम फिलार हैं MP और 36 गड़ के बोर्डर के बिल्कुल बीचो पेच तो यहां का नजारा आपको मैं दिखाता हूं एकदम जन्नत है यह देखो क्या सीन है और यह देखो सामें दीख रहा है आपको और यह देखो क्या नजारा है और यहां हम खुद तो मिलते हैं कुछ समय के बाद अभी आगे चलने के बाद कहां रुकते हैं कहां नहीं दोस्त चलते चलते हमें मिले एक भाईया जो राष्थान और MP बोर्डर पर रहते हैं यह भाईया नाम बताना आपका क्या है पुनमदांगी पुनमदांगी और जीरापूर कहा यह और यह इनकी गाड़ी है और आज हम लगबग 10-15 किलोमेटर से आगे पीछे चल रहे हैं चलते चलते जा रहे हैं यह हम जिदर मिलते हुदर रोक लेते हैं फिर हम आगे चले जाते हैं तो ऐसा चलता जा रहा है तो अब भाईया निकल रहे हैं अपने रूट पर हम जाके चिल्पी में रुखेंगे कहा रुखना है तो दोस्तों मेरे को बताने की जरत नहीं यह दे ताइगर रिजरू है और मेरे को ज्यादा बताने की जर्द नहीं है आप सो बस खाली सीन एंजोई करो और हल्की हल्की बारी सारी बिल्कुल मजा रहा है फिल्कुल राइड करने में आज बहुत मसकत करने के बाद बहुत ज्यादा घाट करोज करने के बाद हम फाइनली 36 गड़ बोर्डर में एंटर को चुके हैं अभी उसका अंदर का नजार आपको दिखाएंगे कैसा है कैसा नहीं तो दोस्तों यह चिल्पी घाट जो कि जबलपुर से राइपुर जाते हैं आता है और आप जबलपूर से राइपुर की तरफ जाओगे तो दावन दाउन आएगा और राईपूर से लीजाओगे तो नफ्या बघणी और यह डाउन और वह देख सकते हो आप दिली बैया जा रहे हैं पूरा डाउन ही डाउन है यह लगबाग है दस किलोमेटर के गाट है तो यह दिली बैया यह गाट उतर रहे थे और यहां से आने के बाद इनका साइकल वाइकल सब कुछ तूट गया है हालत बहुत खराब हो हो तक कि यह देख सकते हो अभी तो फिलाल कुछ नहीं कह सकते हैं अभी हम जा रहे हैं गाट से नीचे आगे डेखते हैं को डोक्टर मिलता या नी मิलता अभी इसन पूरा यह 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 हम frei दना 10 20 लगा लीया है दिस्ट है फोई